भले ही रोम आप नहीं गए हों, लेकिन इसके बारे में आपने सुना तो होगा ही। वैसे तो यह इटली की राजधानी है, लेकिन इसके अलावा भी एक और देश है जिसकी राजधानी भी रोम को ही माना जाता है। इस देश का नाम है वेटिकन सिटी, जिसे दुनिया का सबसे छोटा देश माना जाता है। ईसाई धर्म के प्रमुख संप्रदाय रोमन कैथोलिक चर्च का यही केंद्र है और इस संप्रदाय के सर्वोच्च धर्मगुरु पोप का निवास स्थान भी यही है। असल में वेटिकन सिटी रोम के अंदर ही स्थित है, इसी वजह से यह शहर के दो देशों की राजधानी कहलाता है। रोम को सात पहाड़ियों का नगर, प्राचीन विश्व की सामग्री और इटरनल सिटी के उपनामों से भी जाना जाता है। यह शहर वर्ष 1871 में इटली साम्राज्य की राजधानी बना था और 1946 में यह इटली गणतंत्र की राजधानी कहलाया। प्राचीन काल में रोम एक साम्राज्य था, जिसके संस्थापक और पहले राजा रोम्यूलस थे। माना जाता है कि उन्हीं के नाम पर रोम का नामकरण हुआ था। रोम्यूलस के एक जुड़वा भाई भी थे, जिनका नाम रेमुस था। कहा जाता है कि उन्हें मादा भेड़िये ने पाला था। माना जाता है कि इमारतें बनाने के लिए दुनिया में सबसे पहले कंक्रीट का इस्तेमाल 2100 साल पहले रोम के निवासी यानी रोमन लोगों ने किया था। सिर्फ यही नहीं, यह भी कहा जाता है कि दुनिया का पहला शॉपिंग मॉल यहाँ 107-110 ईस्वी में ही बन गया था, जिसे ट्रेजन्स मार्केट कहा जाता था। रोम को अगर चर्चों का शहर कहा जाए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि यहाँ 900 से ज़्यादा चर्च हैं, जिनमें से कुछ तो सैकड़ों साल पुराने हैं। इसके अलावा यहाँ 200 से भी अधिक फाउंटेन भी हैं। यहाँ के ऐतिहासिक ट्रेवी फाउंटेन पर्यटकों का सबसे ज़्यादा पसंदीदा स्थल है, जहाँ हजारों की संख्या में लोग पहुँचते हैं। रोम में स्थित कोलेजियम के बारे में तो आपने सुना ही होगा, जिसे अंग्रेजी में फ्लाविन एम्फीथिएटर कहा जाता है। यह दुनिया के सात अजूबों में शामिल है। यूनेस्को द्वारा इसे विश्व धरोहर का दर्जा दिया गया है। मध्य युग तक कोलेजियम का इस्तेमाल एक किले के रूप में किया जाता था। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे आने वाले वीडियो की अगली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें।